नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Eklavya PCS में। और मैं निशित मिश्रा आज आपके लिए लेकर के आया हूँ एनवायरमेंटल साइंस का बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है ये आपका बायोम, आर्द्र भूमि बायोम को आज हम ज़रा जानेंगे, इसके बारे में सारी चर्चाएँ करेंगे क्योंकि रिसेंटली ये काफ़ी चर्चा में रहा है, तो इसके बारे में हम बहुत सारी चीज़ें जानेंगे। और मैं आपको बता दूं, इस टॉपिक से वेरियस एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। आर्द्र भूमियों से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, रामसर कन्वेंशन तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इन सारी चीज़ों को आज हम जानेंगे, बहुत सारी आज हम चर्चा करने वाले हैं, बहुत सारी नई चीज़ें आपको जानने को मिलेंगी। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। और अगर आप इस पीडीएफ को प्राप्त करना चाहते हैं, ठीक है, अगर आप ये पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो टेलीग्राम एप्लीकेशन में जाकर के Eklavya PCS को सर्च कीजिए, ठीक है, वहाँ पर जाकर के हमारे चैनल को ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर ये पीडीएफ आपको मुफ्त में मिल जाएगी। बात समझ पा रहे हैं? तो चलिए बिना किसी देरी के हम इसको शुरू करते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है विद्यार्थियों आर्द्र भूमि बायोम। <clears throat> आज जो हमें टॉपिक समझना है वो है आर्द्र भूमि बायोम। आर्द्र भूमि को इंग्लिश में कहते हैं विद्यार्थियों वेटलैंड। ध्यान रखिएगा, इंग्लिश में इसको क्या कहा जाता है? इंग्लिश में इसको हम कहते हैं वेटलैंड, ठीक है, Wet Land Biome. तो आर्द्र भूमि को समझने से पहले हम यहाँ पर एक जो वर्ड दिया हुआ है पहले इसको समझें, जो कि है विद्यार्थियों बायोम, ठीक है। तो सबसे पहले हम इस वर्ड को समझते हैं कि आखिरकार बायोम क्या होता है, ठीक। इसको हिंदी में जीवोम भी कहा जाता है, ठीक, हिंदी में इसको हम जीवोम भी कहते हैं। तो चाहे तो जीवोम कह लीजिए और चाहे बायोम कह लीजिए, <clears throat> चीज एक ही है, ठीक है। इंग्लिश में इसको कहा जाता है बायोम और हिंदी में इसे क्या कहते हैं हम लोग? हिंदी में इसे कहते हैं हम लोग जीवोम, ठीक। चीज एक ही है, हो सकता है आज से पहले आप लोगों को लगता हो कि जीवोम अलग है बायोम अलग है, तो ऐसा नहीं है, चीज एक ही है, बट हिंदी और इंग्लिश के नाम है। बायोम जो है ये इंग्लिश का है और जीवोम जो है वो हिंदी में है। अब पहले हम आर्द्र भूमि बायोम को पढ़ने से पहले ये जानें कि बायोम क्या होता है, ये बायोम क्या चीज़ है, ठीक है, समझ पा रहे हैं ना बायोम क्या है। तो विद्यार्थियों बायोम क्या होता है आप देख पा रहे होंगे, समस्त प्राणियों एवं वनस्पतियों के सम्मिलन से सृजित पारिस्थितिकी तंत्र को बायोम अथवा जीवोम कहा जाता है, ठीक है। यानी कोई ऐसी जगह, बात समझ पा रहे हैं, कोई ऐसी जगह जहां पर वनस्पतियां भी हों, पेड़ पौधे भी हों, झाड़ियां हों, बड़े विशाल वृक्ष हों, छोटे वृक्ष हों, घास हों, और प्राणियों में अगर हम देखें तो प्राणियों में विद्यार्थियों प्राथमिक उपभोक्ता हों, द्वितीयक उपभोक्ता हों, तृतीयक उपभोक्ता हों, ये सारे के सारे प्राणी हों, वहाँ पर प्राणी हों, वनस्पतियाँ हों, और जब ये दोनों किसी जगह मिल जाते हैं, बात समझ पा रहे हैं, कोई ऐसी जगह जहाँ पर ये दोनों मिल जाएं, इनका सम्मिलन हो जाए, ये इकट्ठे हो जाएं, तब विद्यार्थियों जो सिस्टम क्रिएट होता है, ठीक है, जो इकोलॉजिकल सिस्टम क्रिएट होता है, इसी इकोलॉजिकल सिस्टम को हम बायोम अथवा जीवोम कहते हैं। बात समझ पा रहे हैं? कोई ऐसी जगह जहां पर बहुत सारे प्राणी, जीव जंतु, ठीक है ना, और बहुत सारी वनस्पतियां, ठीक है, एक जगह इकट्ठी हो जाती हैं, तो उनके इकट्ठे होने से जो इकोलॉजिकल सिस्टम बनता है उस इकोलॉजिकल सिस्टम को हम बायोम अथवा जीवोम कहते हैं। समझ पा रहे हैं ना, जीवोम क्या है, बायोम क्या है। अब बायोम किस चीज़ पर डिपेंड करता है, ये सवाल पेपर में पूछा गया है विद्यार्थियों, ठीक है, ये सवाल UPPCS में पूछा गया है कि कोई भी बायोम किस पर निर्भर करता है। तो विद्यार्थियों बायोम जो है वो सबसे ज़्यादा जलवायु पर निर्भर करता है। कोई बायोम कैसा होगा, ठीक है, कोई बायोम कैसा होगा, क्योंकि बायोम के बहुत सारे टाइप हैं। जब मैं आपको जियोग्राफी में बायोम पढ़ाऊंगा, विश्व के जब हम बायोम्स पढ़ेंगे तो वहाँ पर हमें पता चलेगा कि बायोम बहुत प्रकार के होते हैं। मोटे तौर पर बायोम दो प्रकार के हैं, स्थलीय बायोम और जलीय बायोम। उसके बाद स्थलीय बायोम में भी हम देखते हैं आपका विषुवतीय वन बायोम होते हैं, मानसूनी वन बायोम होते हैं, रूम सागरीय वन बायोम होते हैं, टैगा वन बायोम होते हैं, टुंड्रा बायोम होते हैं, गैस सॉरी ग्रास बायोम होते हैं, है ना, घास बायोम जिन्हें हम कहा जाता है। जैसे आपने नाम सुना होगा सवाना का, ठीक है, आपने स, आपने सवाना का नाम सुना होगा, प्रेयरी का नाम सुना होगा, स्टेपी का, पंपास, लानोज, ठीक है, ये सारे के सारे बायोम्स ही हैं। इनकी डिटेल में हम चर्चा करेंगे जब हम पढ़ेंगे जियोग्राफी में बायोम वाला टॉपिक तब, ठीक है। फिलहाल अभी आप इतना समझ लीजिए कि किस जगह पर कौन सा बायोम बनेगा, किस जग, किस जगह पर विषुवतीय बायोम बनेगा, किस जगह पर मानसूनी बायोम बनेगा, ये सारी की सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं जलवायु के ऊपर, ठीक है। उस क्षेत्र की जलवायु कैसी है इस बात पर डिपेंड करती हैं। अगर किसी जगह पर बहुत ज़्यादा पानी बरसता है, मान लीजिए बहुत ज़्यादा पानी बरसता है, यहाँ पर साल भर उच्च वर्षा होती है, तो ऐसी जगह पर क्या होगा, ऐसी जगह पर घने वन पाए जाएंगे और इन घने वनों को हम विषुवतीय वन बायोम कहते हैं। अगर मान लीजिए कहीं पर बर्फ़ रहती है, बहुत ज़्यादा बर्फ़ रहती है, है ना, तो वहाँ पर टुंड्रा बायोम पाया जाएगा। बात समझ रहे हैं? तो हम इन चीज़ों से ये कह सकते हैं कि कोई भी बायोम जो है वो डिपेंड करता है किसके ऊपर विद्यार्थियों, जलवायु के ऊपर। जलवायु सबसे मेजर है।
जैसी जलवायु होगी वैसा ही बायोम निर्मित हो जाएगा। उम्मीद करता हूं ये आपको समझ में आया होगा। अब बायोम में कुछ बेसिक चीज़ें होती हैं, कुछ बेसिक टर्म है जो आपसे एग्जाम में पूछ लेता है, जैसे फ्लोरा है, फाउना है। तो किसी भी आप, आपका बायोम में अगर हम देखें तो फ्लोरा क्या होता है, तो फ्लोरा होता है किसी भी बायोम में वनस्पतियों का समूह, क्योंकि बायोम कब बनेगा, जब वनस्पतियां होंगी और जीव होंगे। तो वनस्पतियों का जो समूह होता है उसको हम कहते हैं विद्यार्थियों फ्लोरा, ठीक है। और जो जीवों का समूह होता है, जीव जंतुओं का, ठीक है, प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता, तृतीयक उपभोक्ता, उनके समूह को हम कहते हैं फाउना। तो ये है फ्लोरा, ये है फाउना। ये बेसिक जानकारी है बायोम्स के बारे में जो मैंने आपको दी है। हालांकि जब हम जियोग्राफी पढ़ेंगे तो बहुत ही डिटेल में मैं इस, इन सारी चीज़ों को आपको बताऊंगा, जीवोम क्या होता है, जीवोम कैसे बनता है, जीवों को प्रभावित करने वाले कारक, जीवोम के विश्व में प्रकार और मैप पर उनकी लोकेशन, सब हम डिटेल में पढ़ेंगे। लेकिन ये छोटा सा टॉपिक है जिसको हम आज पढ़ लेते हैं क्योंकि एग्जाम ओरिएंटेड है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ में आया होगा। बढ़ते हैं अगली चीज़ की ओर। तो हमने पढ़ा बायोम क्या होता है, बायोम किस पर डिपेंड करता है और फ्लोरा और फाउना क्या है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ में आया होगा। अब देखते हैं यहाँ पर अगली चीज़। अब जो हमारा टॉपिक है विद्यार्थियों उसको हम डिस्कस करते हैं, जो कि है, जो कि है विद्यार्थियों आर्द्र भूमि बायोम। ये आर्द्र भूमि क्या होती है जरा इसको हम डिस्कस करेंगे। ये आर्द्र भूमि क्या है, वेटलैंड क्या होते हैं, ठीक, वेटलैंड क्या है। तो विद्यार्थियों जैसा कि आप देख पा रहे होंगे आर्द्र भूमि क्या है, तो पहले मैं आपको जरा आर्द्र भूमि दिखा देता हूँ, ठीक। ये जो आप देख रहे हैं विद्यार्थियों, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं हम इसको। ये जो आप देख रहे हैं ये विद्यार्थियों एक वेटलैंड का ही एक फोटो है, जिसमें आप देख पा रहे होंगे कि चारों ओर जो है पानी भरा हुआ है, छोटी-छोटी घास उग रही है और देखिए पेड़ पौधे भी यहाँ जो आपको दिखाई दे जाएंगे। देखिए ये, ये जो है ये पेड़ पौधे हैं यहाँ पर, और ये जो है आपका, ये आपको पेड़ पौधे दिख जाएंगे, ये छोटे-छोटे यहाँ पर चिड़िया हैं, ये घास है, झाड़ी वगैरह, ये देखिए पानी यहाँ पर भरा हुआ है। तो ये जो एक पोर्ट्रे है विद्यार्थियों, ये वेटलैंड का ही है, ठीक है, ये पूरा एक वेटलैंड ही है। अब जरा हम इसकी परिभाषा देखते हैं कि वेटलैंड आखिर क्या है, आर्द्र भूमि क्या है। फोटो मैंने आपको दिखा दिया तो एक आपके माइंड में सीन रहेगा कि आखिरकार क्या होता है। तो देखो भैया वेटलैंड क्या है, आर्द्र भूमि क्या है। तो ऐसे दलदलीय या पानी वाले क्षेत्र, ठीक है, ऐसे दलदलीय या पानी वाले क्षेत्र जहां वर्ष भर या तो पूरे साल या साल के एक हिस्से में, शब्दों पे ध्यान दीजिएगा, ठीक है, या तो पूरे साल यानी बारह महीने या साल के किसी एक हिस्से में प्राकृतिक या कृत्रिम रूप से शांत या बहता जल, ठीक है, साल के किसी एक हिस्से में या पूरे साल चाहे तो प्राकृतिक या कृत्रिम रूप से, चाहे तो जल मीठा हो या खारा हो, अगर जमा रहता है, यानी पॉइंट हमारे पास ये है कि कोई भी ऐसी जगह, कोई भी ऐसा दलदली या पानी वाला क्षेत्र जहां पर या तो नेचुरली पानी इकट्ठा रहता हो या किसी कृत्रिम तरीके से पानी हमने वहाँ इकट्ठा कर दिया हो, जल चाहे वो मीठा हो या खारा हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, कैसा भी हो सकता है, है ना। और उसकी गहराई, ठीक है, और उसकी गहराई छः मीटर से ज़्यादा ना हो, जैसा कि आप देख पाएंगे गहराई का जो यहाँ पर रेशियो है वो है कितना, छः मीटर से ज़्यादा ना हो। तो ऐसी किसी जगह को जहाँ पर साल भर पानी भरा रहता हो या तीन महीने चार महीने पानी भरा रहता हो, पानी कैसा भी हो, चाहे मीठा हो यानी नदी का जल हो, चाहे खारा हो यानी समुद्र का जल हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बस हो और उसकी गहराई छः मीटर से ज़्यादा ना हो, तो अगर कोई ऐसी जगह बनेगी तो उस जगह को हम कहेंगे आर्द्र भूमि, इंग्लिश में वेट लैंड। ठीक है, इंग्लिश में क्या कहेंगे इसको, वेटलैंड। जैसा कि इसमें हमने देखा था, ये आप देख पाएंगे ये बिल्कुल एक वेटलैंड ही है। ठीक है, देखिए पानी भरा हुआ है, यहाँ पानी है लेकिन यहाँ नहीं है, देखिए पीछे भी पानी भरा हुआ है। ठीक है, देखिए यहाँ भी पानी, यहाँ भी पानी है, आप देख पाएंगे इधर भी पानी भरा हुआ है, ये भी पानी है, है ना। और आपको लगता है कि इसकी ये इतना गहरा हुआ कि छः मीटर से भी ज़्यादा इसकी गहराई होगी, तो बिल्कुल नहीं, है ना। तो एक ऐसा इलाका है जहाँ पर साल के कुछ महीने, तीन चार महीने कह लीजिए, या पूरे वर्ष भर इस तरीके की कंडीशन अगर कहीं हो रही है, ठीक है, तो ऐसे नेचुरल लैंडस्केप को हम क्या कहेंगे बच्चों, ऐसे नेचुरल लैंडस्केप को हम कहेंगे कि ये एक वेटलैंड है। ये एग्जाम्पल है किसका, ये है विद्यार्थियों एक एग्जाम्पल वेटलैंड का। ये क्या है, एक वेटलैंड है। समझ पा रहे हैं? हाँ जी। अब देखते हैं इसको वापस से। <clears throat> अब इसका महत्व क्या है, वेटलैंड हमने समझ लिए क्या होते हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं इसका महत्व क्या है। तो वेटलैंड में विद्यार्थियों बहुत सारी ऐसी दुर्लभ जीव निवास करते हैं जो सामान्य जगहों पर नहीं होते। बहुत सारे ऐसे जीव होते हैं जो वेटलैंड्स में ही पाए जाते हैं, क्योंकि वहाँ की जो जो इकोसिस्टम होता है वो सामान्य जगहों से अलग होता है, ठीक है। तो वेटलैंड जो है विद्यार्थियों, ये कई कीट पतंगों, जीव जंतुओं तथा पौधों की अनेक दुर्लभ प्रजातियों का निवास स्थान होते हैं, ठीक है। ये जो वेटलैंड हैं ये बहुत सारी जीव जंतुओं तथा अनेक प्रकार के दुर्लभ पौधों का निवास स्थान होते हैं। बात समझ पा रहे हैं, है ना? यहाँ पर बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं जो नॉर्मली आपको सामान्य जगहों पर नहीं मिलेंगी, जो केवल आपको वेटलैंड्स में ही मिलेंगी। सही है। तो इस वजह से ये महत्वपूर्ण है क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे ऐसे जीव जंतु निवास कर रहे हैं जो आपको कहीं और नहीं मिलेंगे, तो इस लिहाज से तो महत्वपूर्ण है ही ये। ठीक है, बात समझ पा रहे हैं? तो यहाँ पर बहुत सारे ऐसे जीव होते हैं जो आपको यहीं मिलेंगे, कहीं और मिलने वाले नहीं हैं। अब दूसरा महत्व देखें तो पारिस्थितिकी तंत्र में विद्यार्थियों ये पॉइंट बेहद ही इंपॉर्टेंट है। पारिस्थितिकी तंत्र में ये जो वेटलैंड होते हैं ये क्या करते हैं, किडनी की तरह कार्य करते हैं। यानी हमारे जो पारिस्थितिकी तंत्र में जितनी भी वेस्ट मटेरियल हैं जो प्रकृति के किसी काम के नहीं हैं या हमारे पारिस्थितिकी तंत्र को नुकसान पहुंचाते हैं, बात समझ रहे हैं, जो हमारे पारिस्थितिकी तंत्र को नुकसान पहुंचाते हैं, तो ये जो वेटलैंड हैं विद्यार्थियों ये क्या करते हैं, ऐसे जहरीले तत्वों को निष्क्रिय कर देते हैं तथा पोषक तत्वों का निर्माण करते हैं। यानी वेटलैंड क्या कर रहे हैं, वेटलैंड हमारे जल में जो अशुद्धियां हैं, जो केमिकल आकर के मिल जाते हैं, जो बहुत सारे जहरीले तत्व आकर के मिल जाते हैं, उनको प्यूरिफाई कर देते हैं। ठीक है, इस वजह से इन्हें क्या कहते हैं, किडनी ऑफ नेचर, यानी प्रकृति का गुर्दा। ये पेपर में पूछा गया प्रश्न है कि प्रकृति का गुर्दा किसे कहा जाता है, तो प्रकृति का गुर्दा कहा जाता है विद्यार्थियों किसे, आर्द्र भूमि को। ध्यान रखना, वेटलैंड्स को हम क्या बोलते हैं, प्रकृति का गुर्दा। ठीक, गुर्दे का काम हमारे शरीर से अशुद्धियों को हमारे रक्त से अलग करना है। ठीक उसी प्रकार से हमारी जो इकोलॉजी है, जो इकोसिस्टम है, उससे जहरीले तत्वों को बाहर करने का काम ये आर्द्र भूमियाँ करती हैं, इसीलिए इन्हें कहा जाता है प्रकृति का गुर्दा। ये ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण है। अच्छा, और क्या काम करते हैं ये, तो ये बाढ़ के प्रभाव को कम करते हैं। बात समझ रहे हैं, बाढ़ के प्रभाव को कैसे कम करते हैं, तो जरा हम इस फोटो के माध्यम से इसको समझेंगे। अब मान लीजिए यहाँ बहुत सारा पानी बह करके आया, बाढ़ का बहुत सारा पानी जो है यहाँ बह करके आया। अब क्या होगा, जब पानी यहाँ आ जाएगा, ठीक, तो बहुत बड़े एरिया में फैल जाएगा, बिल्कुल फैल जाएगा क्योंकि ये बहुत बड़ा इलाका है। ठीक है, ये बहुत बड़े एरिया में फैल जाएगा। इससे क्या होगा विद्यार्थियों कि बाढ़ का जो वेग है वो कम हो जाएगा।
ठीक है, बाढ़ का वेग जो है कम हो जाएगा। प्लस दूसरा फायदा ये होगा कि बाढ़ के दौरान क्या होता है विद्यार्थियों, बहुत सारी मिट्टी जो उपजाऊ मिट्टी जो होती है वो बहकर चली जाती है, बाहर चली जाती है। जल के बहाव के साथ बहुत सारी उपजाऊ मिट्टी अपना स्थान छोड़ देती है। लेकिन जब यह बाढ़ का पानी <clears throat> इस एरिया में आएगा तो वो मिट्टी जो है इस वेटलैंड में फंस जाएगी और बाहर नहीं जा पाएगी। बात समझ पा रहे हैं ना? ठीक है, वो जो मिट्टी होगी विद्यार्थियों वो वेटलैंड में फंस कर रह जाएगी यहाँ पर। जैसा कि इस तरीके से क्या होगा, बाढ़ का पानी आएगा यहाँ पर, देखें जरा यहाँ पर क्या होगा, बाढ़ का पानी एंटर करेगा। बाढ़ का पानी जब एंटर करेगा विद्यार्थियों तो बहुत बड़े एरिया में फैल जाएगा। तो पहला तो काम ये होगा कि बाढ़ का प्रभाव जो है, जो वेग है वो कम हो जाएगा। प्लस यहाँ पर जो दलदलिया इलाका है, ये जो उपजाऊ मिट्टी बहा करके नदी ला रही है उसको नुकसान होने से बचाएगा और अपने में रोक लेगा। इससे क्या होगा, मिट्टी का जो कटान है वो नियंत्रित हो जाएगा और बाढ़ का जो प्रभाव है वो भी कम हो जाएगा। तो वेटलैंड जो हैं बाढ़ के प्रभाव को कम करते हैं तथा मिट्टी के कटाव को भी रोक लेते हैं। यही पॉइंट है यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये बाढ़ के प्रभाव को कम करते हैं तथा मिट्टी के कटान को रोक लेते हैं। आर्द्र भूमि वेटलैंड्स तो काफी महत्वपूर्ण है, आप देख पा रहे हैं यहाँ पर, ठीक है ना, सही है। तो ये इनका महत्व है। पहले तो यहाँ पर बहुत सारे जीव जंतु पाए जाते हैं, ठीक है, पहले तो यहाँ पर बहुत सारे जीव जंतु पाए जाते हैं, जैसा कि हमने देखा अभी फोटो में मैंने आपको दिखाया था। इसके अलावा ये क्या कर रहे हैं, हमारा जो नेचर है उसको प्यूरिफाई कर रहे हैं, पानी में जो अशुद्धियाँ मिली हुई हैं उनको प्यूरिफाई कर रहे हैं। तीसरा, बाढ़ के प्रभाव को कम करते हैं, तो ये इनका महत्व है। अच्छा, एक महत्व इनका और है, वो महत्व क्या है वो आपको फोटो समझ में आएगा। अब आप देखो यहाँ पर ध्यान देंगे कि ये जो है यहाँ पर पानी भरा हुआ है, यहाँ पर पानी भरा हुआ है। तो जिन इलाकों में वेटलैंड्स होते हैं, ठीक है, वहाँ पर जो भूमिगत जल है, ठीक, क्योंकि यहाँ पर तो पानी भरा ही रहेगा ना साल भर, तो जिन इलाकों में वेटलैंड्स होते हैं वहाँ पर भूमिगत जल का स्तर बेहतर बना रहता है, क्योंकि ये जो पानी है रिस रिस कर धरती के गर्भ में पहुंचता है और मनुष्य जो है बा-, फिर बाद में मोटर की सहायता से, पंप की सहायता से, नल की सहायता से इसी को वापस निकाल लेता है। तो जहां पर वेटलैंड्स होते हैं वहां पर वाटर लेवल जो है वो डाउन नहीं होता है। तो ये भी इसका एक फ़ायदा है, ये इसका महत्व है, ठीक। तो आप देख पा रहे होंगे, आपको समझ में आ रहा होगा कि कितनी महत्वपूर्ण चीज़ है वेटलैंड हमारे लिए। लेकिन अब हम कर क्या रहे हैं? अब हम विद्यार्थियों क्या कर रहे हैं, हम दनादन बिल्डिंगें बनाए जा रहे हैं। ठीक, आपके भी आसपास ज़रूर एक ऐसी जगह होगी जहाँ पर कोई तालाब रहा होगा, बचपन में आपने देखा होगा, मैंने भी देखा था, लेकिन आज वहाँ पर कोई तालाब नहीं है, क्योंकि वहाँ पर या तो घर बन चुके हैं या मकान बन चुके हैं या दुकानें बन चुकी हैं। तो लगातार ये जो वेटलैंड्स हैं ये ख़त्म होते जा रहे हैं, क्योंकि हम इन पर ध्यान ही नहीं देते। हमें लगता है ये तो बेकार जगह है, ये तो बेकार चीज़ है। अगर कहीं पानी भरा हुआ है, है ना, अगर कहीं मान लीजिए पानी भरा हुआ है, हमारे लिए कोई ऐसी जगह है, तो हमारे लिए तो वो क्या है, वो कीचड़ है, गंदगी है हमारे लिए, तो हमारे किसी काम की नहीं है वो। लेकिन विद्यार्थियों ऐसा नहीं है, नेचर में जो भी कुछ प्रकृति ने बनाया है वो बहुत बेहतर है, बहुत सुंदर है और मनुष्यों से तो ज़्यादा ही महत्वपूर्ण है हर हालत में। तो ज़रा हम इसकी व्याख्या करते हैं यहाँ पर कि अब स्थिति क्या है। तो चूंकि हम इनको ख़त्म करते जा रहे हैं, इसलिए आर्द्र भूमियों को बचाने के लिए एक कन्वेंशन है, एक ट्रीटी है, एक संधि है, जिसका नाम है रामसर। जिसका क्या नाम है विद्यार्थियों? जिसका नाम है रामसर संधि या रामसर सम्मेलन। अब रामसर सम्मेलन क्या है, ये बेहद ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम में, सीधे सीधे आपसे पूछ लेगा रामसर सम्मेलन या रामसर संधि का संबंध किससे है, तो आप जवाब देंगे आर्द्र भूमि से। अब ये क्या है? तो विद्यार्थियों आर्द्र भूमि संरक्षण के लिए ईरान के रामसर में, ये भी पूछ लेता है कि रामसर संधि में रामसर क्या है, तो रामसर ईरान का एक शहर है। आर्द्र भूमि संरक्षण के लिए ईरान के रामसर में 2 फरवरी 1971 को एक अंतर्राष्ट्रीय समझौता हुआ। ये समझौता कब हुआ विद्यार्थियों? ये समझौता हुआ 21 दिसंबर 1975 को। मतलब ये समझौता तो 2 फरवरी को हुआ था, बट लागू कब से हुआ? 21 दिसंबर से, ठीक है। ईरान के रामसर में 2 फरवरी 1971 को एक इंटरनेशनल ट्रीटी साइन हुई और ये ट्रीटी लागू कब हो गई? 21 दिसंबर को। तो ये ध्यान रखना, 2 फरवरी को समझौता हुआ जबकि लागू हुआ है 21 दिसंबर को। तो 2 फरवरी 1971 को ईरान के रामसर में एक इंटरनेशनल ट्रीटी पर साइन किए, ठीक है ना, और फिर ये ट्रीटी जो है 21 दिसंबर 1975 से लागू हो गई। तो दो तारीखें हैं, कब से शुरू हुई है और कब लागू हुई है। तो ये जो संधि है, ये संधि हुई थी 2 फरवरी 1971 को, डेट याद रखिएगा, इसलिए देखिए मैंने हाईलाइट कर दिया इसको। 2 फरवरी 1971 को ये समझौता हुआ था। अगर कभी पूछे रामसर समझौता कब हुआ, तो 2 फरवरी 1971 को, और रामसर समझौता या रामसर संधि किस वर्ष लागू हुई, तो 31 दिसंबर 1975 को। जैसे पूछे वैसे जवाब दीजिएगा, ठीक है। चौधरी बन के हर सवाल में वही जवाब मत देना जो तुमको आता है। एग्जामिनर जो पूछे वही जवाब दोगे तो सफलता मिलेगी, अन्यथा फेल होके घर आ जाओगे, ठीक है।
तो अगर कभी पूछे कब लागू हुआ है तो 21 दिसंबर 1975, और किस वर्ष समझौता हुआ है 2 फरवरी 1971, ठीक है। अब कितने लोगों ने इस पर हस्ताक्षर किए तो 169, एक सौ उनहत्तर देशों ने इस पर साइन किए, और ऑब्वियस बात है भारत भी इसका हस्ताक्षर करता है, ठीक है। लेकिन ये बात ध्यान रहे कि भारत ने इस वर्ष यानी 1975 में इस पर कोई साइन नहीं किया, ना ही 1971 में किया, ठीक है। तो भारत इसका संस्थापक सदस्य नहीं है, ये भी मैं स्पष्ट कर दूं। भारत ने इस पर हस्ताक्षर बाद में किए हैं, किस वर्ष किए हैं तो मैं आपको बता दूं 1982 में। 1982 में भारत इस संधि में शामिल हुआ, यानी इस समय पर ये भारत इसमें शामिल नहीं था, लेकिन हाँ बाद में हो गया तो हस्ताक्षर करता तो है ही। अब आप देख पाएंगे आ, ये जो है आर्द्र भूमि, ये जो आद्र भूमि दिवस है विद्यार्थियों, ये प्रतिवर्ष 2 फरवरी को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है तो आप देख पाएंगे क्योंकि 2 फरवरी को ही 1971 में रामसर संधि हुई थी, तो उसी की याद में 2 फरवरी को हम इसे मनाते हैं। ध्यान रखिएगा 2 फरवरी को ही ये प्रतिवर्ष मनाया जाता है। <clears throat> अब इस वर्ष भी मनाया गया होगा, तो बिल्कुल यहाँ पर बेहद इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछ सकता है आपसे कि 2020 में जो आर्द्र भूमि दिवस मनाया गया था उसकी थीम बताइए। आजकल जो ट्रेंड है वो दिवस से ज़्यादा थीम का है, है ना। दिवस आपको दे देगा, जैसे आपको सवाल पूछ लेगा कि इस वर्ष दो हज़ार, इस वर्ष 2 फरवरी 2020 को विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाया गया, इसकी थीम बताइए। तो ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, दिवस तो याद कर लेते हैं, उसको रट्टा मार लेते हैं, लेकिन थीम छोड़ देते हैं। तो एग्जामिनर आजकल थीम पूछ रहा है, तो ये ट्रेंड में है। तो 2020 में जो आर्द्र भूमि दिवस है उसकी थीम क्या है, आर्द्र भूमि एवं जैव विविधता, ध्यान रखिएगा। और 2021 की भी मैं आपको बता देता हूँ, 2021 की इसकी थीम है विद्यार्थियों आर्द्र भूमि एवं जल। तो 2020 की फिलहाल इस वर्ष तो पूछेगा, लेकिन ये वीडियो लेक्चर आपका 2021 में भी काम आने वाला है, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि चीज़ें इसमें बदलेंगी नहीं, बस यही एक चीज़ है जो थीम है वही चेंज होगी, बाकी तो सब सेम ही रहने वाला है। तो ध्यान रखिएगा 2020 की थीम है आर्द्र भूमि एवं जैव विविधता, यानी वेटलैंड एंड बायोडाइवर्सिटी। और 2021 की जो थीम है वो है वेटलैंड एंड वाटर, ध्यान रखिएगा इंग्लिश में भी कभी कभार आ जाता है। तो ये इसकी थीम है, महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। अब हम इसमें जरा आगे देखते हैं। अब रामसर सम्मेलन में या रामसर जो सूची है या रामसर संधि है उसके अंतर्गत विश्व में कितने क्षेत्र आते हैं या कितने अंतर्राष्ट्रीय इसके स्थल हैं वो जरा हम देख लेते हैं। तो जैसा कि आप देख पाएंगे वर्तमान में विश्व के कुल 2231 आर्द्र भूमि स्थल रामसर सूची में शामिल है। प्रश्न बिल्कुल आपसे पूछ लेगा कि बताइए वर्तमान में कुल कितने आर्द्र भूमि स्थल हैं विश्व में, तो 2231 आद्र भूमि स्थल हैं जिनका कुल एरिया जो है, कुल क्षेत्रफल कितना है, 2.1 मिलियन वर्ग किलोमीटर, यानी हम कह सकते हैं तकरीबन 2 करोड़ वर्ग किलोमीटर, 2 करोड़ नहीं, 2 करोड़ नहीं विद्यार्थियों, ये होगा तकरीबन 20 लाख, ठीक है, ये होगा तकरीबन 20 लाख के करीब होगा, ठीक है। फिलहाल आप इसे मिलियन में ही याद रखिए, 2.1 मिलियन वर्ग किलोमीटर एरिया इसमें शामिल होता है, ठीक है। विश्व में कुल कितने आपके क्षेत्र हैं? 2231 आर्द्र भूमि स्थल है, जिनका कुल क्षेत्रफल है 2.1 मिलियन वर्ग किलोमीटर। अगर कभी पूछ ले कि सबसे ज़्यादा आर्द्र भूमि स्थल किस देश में है, तो दुनिया में सबसे ज़्यादा आर्द्र भूमि स्थल यूके में है, यूनाइटेड किंगडम में है। कितने हैं विद्यार्थियों? 170। मैं आपको एक मैप दिखा देता हूँ, हाँ आप देख पाएंगे इसमें, मैं इसे थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। चलिए भैया, तो ये है आपके वर्ल्ड मैप पे, आप देख पाएंगे इसको, है ना, अराउंड द वर्ल्ड है, ये पूरी दुनिया के लिए है, तो आप इसको देख सकते हैं। ये है Ramsar site around the globe. तो आप इसमें देखिए, ये भी डाटा आप नोट कर लीजिए कि किस कॉन्टिनेंट में कितने रामसर जो है <clears throat> रामसर साइट है किस कॉन्टिनेंट में। तो देखिए अफ्रीका में कितने हैं, 23, ठीक है, अफ्रीका में 23 रामसर स्थल हैं। एशिया में 332 रामसर स्थल हैं। यूरोप में आप देखेंगे, यूरोप में सबसे ज़्यादा है, यूरोप में एक हज़ार बावन रामसर स्थल हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे, पेपर में ये भी पूछ सकता है कि बताइए सबसे ज़्यादा किस महाद्वीप में रामसर स्थल हैं, तो वो है यूरोप, एक हज़ार बावन। इसके अलावा लातिन अमेरिका, लातिन अमेरिका को हम नॉर्थ सॉरी साउथ अमेरिका भी कहते हैं, ये दक्षिण अमेरिका का ही नाम है लातिन अमेरिका, ठीक है। तो लातिन अमेरिका या दक्षिण अमेरिका में कितने हैं, 113। उत्तरी अमेरिका में कितने हैं, 381। ऑस्ट्रेलिया में कितने हैं, 66। और ओशिनिया में कितने हैं, 10, ठीक है। तो ये जो है कॉन्टिनेंट वाइज डाटा है, आप इसको एक बार ध्यान रख लीजिए, महत्वपूर्ण है, पेपर में पूछा जा सकता है कि बताइए अफ्रीका में कितने रामसर स्थल हैं, 23 हैं, एशिया में 332, यूरोप में एक हज़ार बावन, दक्षिण अमेरिका में 1013, उत्तरी अमेरिका में 381, ऑस्ट्रेलिया में 66 तथा ओशिनिया में 10, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगर कोई पूछ ले अंटार्कटिका में कितने हैं, तो भैया अंटार्कटिका में एक भी नहीं है, ये ध्यान रखिएगा। अंटार्कटिका में यानी दक्षिणी ध्रुव पर एक भी रामसर स्थल नहीं है। क्यों नहीं है? तो भैया रामसर स्थल वहीं तो होगा जहां जमीन होगी, है ना, जहां जमीन होगी वहीं तो दलदल विकसित होगा, जहां बर्फ है वहां दलदल कैसे विकसित होगा। और दक्षिणी ध्रुव तो पूरा बर्फीला ही है, वो कोई ज़मीन नहीं है, ध्यान रखना, वो बर्फ जम गई है, तो वहाँ पर कोई ज़मीन नहीं है तो रामसर स्थल भी नहीं होगा, क्योंकि वहाँ दलदल नहीं है तो कोई वेटलैंड भी नहीं है, इसलिए दक्षिणी ध्रुव पर कोई भी वेटलैंड नहीं है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, ओके। तो ये हमने देखा कि विश्व में कुल 231 आर्द्र भूमि स्थल हैं जिनका कुल क्षेत्रफल 2.1 मिलियन वर्ग किलोमीटर है तथा विश्व में सबसे ज़्यादा यूके में है। और अगर कॉन्टिनेंट वाइज पूछेगा तो आप जवाब देंगे यूरोप, ठीक है, यूरोप में है सबसे ज़्यादा, ठीक है, मैंने आपको अभी दिखाया था एक हज़ार बावन। अब यहाँ पर हम देखें, अब ये जो रामसर संधि में जो शामिल देश हैं, ठीक है, एक सौ उनसठ देश मैंने आपको बताए थे, वो क्या करते हैं, प्रत्येक तीन वर्ष बाद conference of the contract, contracting parties का आयोजन करते हैं। आप देख सकते हैं रामसर संधि के सदस्य देश प्रत्येक तीन वर्ष बाद सीओपी का आयोजन करते हैं। सीओपी यानी conference of the contracting parties, ठीक है, conference of the contracting parties यानी सीओपी का आयोजन करते हैं। ये प्रत्येक तीन साल में होता है ये, है ना, सही है। और ये बिल्कुल आपसे पूछ सकता है कि 2020 में ये कहाँ प्रस्तावित है सीओपी, है ना, रामसर कन्वेंशन का सीओपी 2020 में कहाँ होगा, तो ये स्विट्जरलैंड में प्रस्तावित है। मैं आपको बता दूं जून महीने में प्रस्तावित है ये, है ना, जून में। अब ये देखने वाली बात होगी कि ये हो भी पाएगा या नहीं हो पाएगा, क्योंकि आप देख ही रहे हैं कोरोना चल ही रहा है, फिलहाल जून में प्रस्तावित है। तो ये जो रामसर संधि के देश हैं ये क्या करते हैं, ये आपका तीन वर्ष बाद सीओपी का आयोजन करते हैं, conference of the contracting parties का आयोजन करते हैं ये प्रत्येक तीन वर्ष बाद। 2020 में ये जून के महीने में स्विट्जरलैंड में प्रस्तावित है। अब मुझे लगता नहीं कि हो पाएगा। अब ये जो सीओपी है ये करता क्या है, ये जरा हम देख लेते हैं, ठीक। तो ये रामसर साइट्स हैं अराउंड द ग्लोब. अब जरा हम देख लेते हैं कि ये करता क्या है। तो इस सीओपी में एक रिकॉर्ड तैयार किया जाता है जो बेहद ही महत्वपूर्ण है। इस सीओपी में, ये जो सीओपी की बैठक होती है इसमें एक रिकॉर्ड बनाते हैं। इस रिकॉर्ड को जो है मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड कहा जाता है। आप देख सकते हैं ये जो सीओपी है ये मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड तैयार करती है। और मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड क्या है जरा हम जान लें। तो इस रिकॉर्ड में ऐसे स्थानों को शामिल किया जाता है जहां मानवीय हस्तक्षेप, यानी इंसानों के आवश्यकता से अधिक हस्तक्षेप, यानी इंसानों ने जंगलों को काट डाला, ठीक है, इंसानों ने वहां पर फैक्ट्रियां लगा ली, या पेड़ों को काट करके वहाँ खेती शुरू कर दी, या वहाँ पर घर बना लिए, बड़े पैमाने पे उन्होंने पर्यावरण को हास पहुँचाया है, नुकसान पहुँचाया है। तो ऐसे स्थान जहाँ पर मानवीय हस्तक्षेप के कारण पारिस्थितिकी में अत्यधिक परिवर्तन हुआ हो, ठीक है, ऐसा कोई भी स्थान जहाँ पर मानवीय हस्तक्षेप के कारण जो वहाँ का इकोसिस्टम है वो चेंज हो गया हो, तो फिर ऐसे किसी भी स्थान को हम क्या करते हैं, मॉन्ट्रैक्स रिकॉर्ड में शामिल कर लेते हैं। बहुत ही आसान है, ऐसी कोई भी इकोलॉजिकल सिस्टम या ऐसी कोई भी जगह, ठीक है, ऐसी कोई भी प्राकृतिक जगह जहां पर इंसानों के हस्तक्षेप के कारण जो वहां का इकोसिस्टम है वो चेंज हो रहा हो, लगातार बदल रहा हो, ठीक है। कैसे बदल रहा हो कि इंसान जो है, अब देखिए आपने अक्सर करके ये घटनाएं सुनी होंगी कि ऐसा होता रहता है उत्तराखंड में कि कोई बाघ जो है घरों में घुस आया है ना, या कोई गुलदार घरों में घुस आया, या घड़ियाल घर में गांव में आ गया, मगरमच्छ गांव में आ गया। तो एक्चुअल में सच बात यह है कि वो बाघ या गुलदार या टाइगर आपके घर में नहीं घुसा है, इंसान उनके घरों में घुस चुका है। अब जब इंसान जंगलों में पहुंच जाएंगे तो जानवर तो फिर तुम्हारे घर में आएगा ही ना, क्योंकि वो तुम्हारे घर में नहीं आ रहा है, वो तो जंगल में टहल रहा है। तुमने अपना घर जंगल में बनाया है तो ये तुम्हारा प्रॉब्लम है। तो इस वजह से क्या होता है, ये जो पूरा इकोसिस्टम है ये चेंज होता है, क्योंकि आप जब एक पेड़ को काटते हैं तो वो एक पेड़ नहीं कटता है, ये बात समझने वाली है। जब आप किसी एक पेड़ को कट करते हैं तो वो एक पेड़ कट नहीं होता, वो एक पेड़ जब कट होता है तो उस पेड़ पर रहने वाले सूक्ष्म जीव समाप्त होते हैं। उन सूक्ष्म जीवों को, वो जो सूक्ष्म जीव होते हैं उनको छोटे छोटे कीट पतंगे उनका भोजन करते हैं, उन कीट पतंगों को प्राथमिक उपभोक्ता खाते हैं, है ना। या जो आपका वो जो वो जो पेड़ है उसमें जो एनर्जी है उसके फलों में उसको प्राथमिक उपभोक्ता खाएंगे। अब जो प्राथमिक उपभोक्ता है उसको द्वितीयक उपभोक्ता खाएंगे और द्वितीयक को तृतीयक उपभोक्ता खाएंगे। इस तरीके से ये पूरा फूड चेन जो है चलता है। अब जब वो पेड़ ही नहीं रहेगा, ठीक है, तो प्राथमिक उपभोक्ता क्या खाएंगे, और जब प्राथमिक उपभोक्ता भूखे रहेंगे तो वो समाप्त हो जाएंगे, तो द्वितीयक भी समाप्त हो जाएंगे। और जब प्राथमिक और द्वितीयक ही समाप्त हो गए तो तृतीयक किसका भोजन करेगा, वो तो उच्च मांसाहारी है, तो ऐसे में वो भी समाप्त हो जाएगा। तो पूरा का पूरा सिस्टम यहाँ बिगाड़ देते हैं हम, इंसान ऐसा ही कर रहा है। तो ऐसी कोई भी जगह जहाँ पर मानवीय हस्तक्षेप के कारण वहाँ की इकोसिस्टम में चेंज आ गया हो, तो ऐसे स्थान को हम मॉन्टेक्स रिकॉर्ड में शामिल करते हैं। अच्छा, ये ध्यान रखना, किसी भी स्थान को इस रिकॉर्ड में शामिल कौन करता है, तो सीओपी करती है। ध्यान रखना, किसी स्थान को मॉन्टेक्स रिकॉर्ड में शामिल करना या हटाना, ये काम किसका है, सीओपी का है। ये भी ध्यान रखना, मॉन्टेक्स रिकॉर्ड का संबंध किससे है, तो कहीं ना कहीं आर्द्र भूमियों के जो रामसर सम्मेलन हुआ है उसके सीओपी से ही है, ध्यान रखिएगा। अच्छा, भारत में ऐसे कितने क्षेत्र हैं जो मॉन्टेक्स रिकॉर्ड में शामिल रह चुके हैं, तो भैया भारत में दो क्षेत्र हैं, आप देख पाएंगे। पहला है केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है, पहला है विद्यार्थियों केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, और दूसरा कौन सा है, <clears throat> दूसरा है लोकटक झील, ठीक है, ये मणिपुर में है। और लोकटक झील जो है यहीं पर जो है आपका भारत का एकमात्र तैरता राष्ट्रीय उद्यान भी मौजूद है, ठीक, जिसका नाम है काबुल लामजाओ, शायद आपने नाम सुना होगा, काबुल लामजाओ। यहाँ लिख तो मैं नहीं पाऊंगा इसको, लेकिन चलिए थोड़ा समझ में तो आ ही रहा होगा। काबुल लामजाओ नामक तैरता राष्ट्रीय उद्यान इसी झील में ही है। तो ये दोनों ही मॉन्टेक्स रिकॉर्ड में शामिल रह चुके हैं, ठीक है। मैं आपको बता दूं, केवलादेव जो राष्ट्रीय उद्यान है ये 1990 में इसमें शामिल किया गया था। <clears throat> ये जो है 1990 में शामिल किया गया था केवलादेव, और लोकटक वाला उन्नीस सौ तिरानवे में शामिल किया गया था। ठीक, ये दोनों ही आपका रह चुके हैं मॉन्ट्रैक्स रिकॉर्ड में शामिल। मॉन्ट्रैक्स रिकॉर्ड क्या है आपको समझ में आ रहा होगा, काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। एक समय में यहाँ पर चिल्का झील भी शामिल थी, लेकिन वर्ष 2002 में चिल्का झील मॉन्ट्रैक्स रिकॉर्ड से बाहर हो गई, ठीक है। तो ये था विद्यार्थियों आद्र भूमि स्थलों से जुड़ा हुआ मॉन्ट्रैक्स रिकॉर्ड। अब बात करते हैं हम लोग भारत की, कि भारत में, भारत में आद्र भूमि स्थल कौन-कौन से हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, भारत ने उन्नीस सौ बयासी में रामसर संधि को स्वीकार किया, ठीक है। प्रारंभ में इसमें केवल केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान तथा चिल्का झील ही शामिल थे। स्टार्टिंग में जब हमने इसको स्वीकार किया था तो केवल हमें दो ही वेटलैंड हमने शामिल किए थे ramsar convention के अंतर्गत। वो कौन से थे? केवलादेव और चिल्का झील, केवल दो। लेकिन बाद में इनकी संख्या बढ़ती गई बढ़ती गई। दिसंबर 2019 तक, ठीक है, लेटेस्ट डेटा मैं आपको दे रहा हूं, दिसंबर 2019 तक इनकी संख्या 27 थी, लेकिन जनवरी 2020 में 10 और नए आर्द्र भूमि इसमें जोड़ दिए गए, ठीक है। दिसंबर 2019 तक इनकी संख्या थी विद्यार्थियों कितनी? इनकी संख्या थी 27, ठीक है। दिसंबर 2019 तक इनकी संख्या 27 थी, है ना। लेकिन जनवरी 2020 में 10 और नए आर्द्र भूमि स्थल इसमें जोड़ दिए गए, इसलिए अब पहले 27 थे, 10 और जुड़ गए, तो अब इनकी संख्या कितनी हो गई है? 37। अब ये 37 हैं टोटल। अगर कभी एग्जाम में पूछ ले कि बताइए वर्तमान में कितने आर्द्र भूमि स्थल हैं भारत में, जो पेपर में बिल्कुल पूछा जा सकता है, तो आपका जवाब क्या आएगा? 37। ऐसे भी पूछ सकता है कि बताइए जनवरी 2020 में कुल कितने आर्द्र भूमि स्थल जो है जोड़े गए, तो आपका जवाब होगा 10। और वर्तमान में टोटल कितने हो गए हैं? 37। अब जरा हम कुछ बेसिक पॉइंट जानते हैं। अगर कभी पूछ ले भारत में सर्वाधिक आर्द्र भूमि क्षेत्रफल वाला राज्य कौन सा है, ठीक है, भारत में सर्वाधिक आर्द्र भूमि क्षेत्रफल वाला राज्य कौन सा है, तो वो कौन सा है विद्यार्थियों? वो है गुजरात, आप देख पाएंगे। अगर कभी पूछ ले भारत का सबसे बड़ा आर्द्र भूमि स्थल कौन सा है, स्पेशली भारत का सबसे बड़ा आर्द्र भूमि स्थल, तो वो है वेम्बनाड झील जो कि केरल में है। और अगर पूछ ले भारत का सबसे छोटा आर्द्र भूमि स्थल कौन सा है, तो आपके सामने है रेणुका आर्द्र भूमि स्थल हिमाचल प्रदेश। ये कुछ बेसिक पॉइंट हैं जो आपसे डायरेक्टली सीधे सीधे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। अब जरा हम देखते हैं इनकी लोकेशन, ठीक। ये जो आप देख रहे हैं इस मैप में मैं इसे जूम कर देता हूँ। इस मैप पे जो आप देख रहे हैं ये हैं भारत के छब्बीस सॉरी सत्ताईस आर्द्र भूमि स्थल हैं ये, ठीक है। ये भारत के, लिख देता हूँ मैं यहाँ पर, ये भारत के 27 आद्र भूमि स्थल इसमें इंडिकेट किए गए हैं, ठीक है। जैसे अगर मैं इनकी लोकेशन आपको बता दूं तो दो चार मैं आपको पढ़ के सुना देता हूं इसमें कौन-कौन से हैं। तो देखो जम्मू कश्मीर में जो है आपको दिखाई देगा, पहला ऊपर की ओर देखेंगे, ठीक है। तो जम्मू कश्मीर में आपको दिखाई देगा क्या, वुलर लेक, ये रही ऊपर वुलर लेक, ठीक है। इसके अलावा होकेरा वेटलैंड, इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे <clears throat> यहाँ पर आपको मिल जाएगा सुरिनसर मानेसर, ठीक है, सुरिनसर मानेसर झील, ये जम्मू कश्मीर में ही है। इसके अलावा जम्मू कश्मीर में ही आपको मिल जाएगी सोमोरीरी झील, ठीक है, ये जो है सोमोरीरी, ये रही सोमोरीरी। एक्चुअल में ये पहले जम्मू में थी, तो अब तो जम्मू कश्मीर का विभाजन हो गया है, तो अब ये लद्दाख में चली गई है, ध्यान रखना, तो अब ये इसमें नहीं है, ठीक है। इसके अलावा अगर हम हिमाचल में आ जाएं, आप देख पाएंगे, पता नहीं आपको दिखेगा नहीं दिखेगा, चलिए मैं थोड़ा सा और जूम करने की कोशिश करता हूँ इसको। चलिए मैं बताने का प्रयास करता हूँ आपको। अगर आप देखो हिमाचल में आ जाएंगे तो ये रहा हिमाचल, ठीक है, ये जो है ये है हिमाचल। तो हिमाचल में आपको देखो मिल जाएगा यहाँ पर चंद्रताल वेटलैंड, ये है रेणुका वेटलैंड जो मैंने आपको बताया था सबसे छोटा है, ठीक है। इसके अलावा आपको ये मिल जाएगा पोंग डैम, ये आप देख रहे हैं ना पोंग डैम, ये भी देखिए हिमाचल में ही है, ठीक है। इसके अलावा और अगर हम आ जाएं यहाँ पर, अच्छा यूपी का देख लेते हैं, तो यूपी में देखो, यूपी में ये रहा अपर गंगा कैनाल। लेकिन ये जो पूरी की पूरी स्थिति है आप इसमें सब देख सकते हो, है ना, आप इसे देख सकते हैं सारे के सारे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप इसे स्क्रीनशॉट ले लें इसका और जूम करके आप इसको देख लीजिए सारे के सारे वेटलैंड किधर हैं। अच्छा एक चीज़ मैं स्पष्ट कर दूं कि ये जो, अ, सारे के सारे वेटलैंड हैं, ये 27 जो हैं ये 2019 के हैं, ठीक, 2019 के दिसंबर महीने तक, तो वो सारे के सारे हैं इसमें। लेकिन अब जैसे कि मैंने बताया कि 10 नए और जोड़ दिए गए हैं, तो ज़रा उनको देख लेते हैं 10 नए कौन-कौन से जोड़े गए हैं। तो वो जो 10 नए जोड़े गए हैं वो ये है, ठीक है। इसको भी ज़रा मैं जूम कर देता हूँ ताकि आपको बेहतर ढंग से दिखाई दे। <clears throat> ये हैं वो 10 जो नए जोड़े गए हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं पंजाब में, उत्तर प्रदेश में और महाराष्ट्र में, ठीक है, ये 10 नए हैं। पंजाब में कौन सा है? नागल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये देखिए ये, ये पंजाब की लोकेशन है, यहाँ पर ये पंजाब है, ठीक। पंजाब में कौन कौन से जोड़े गए हैं? Nagal wildlife sanctuary, second Keshopur wetland और तीसरा ब्यास वेटलैंड साइट, ठीक, ब्यास नदी के किनारे है। उत्तर प्रदेश में देखें तो उत्तर प्रदेश में है सरसाई नावर झील उत्तर प्रदेश में। Second Nawabganj bird sanctuary, Nawabganj पक्षी विहार, वो भी इसमें आ गया है। फिर है समसपुर बर्ड सेंचुरी, समसपुर पक्षी विहार। फिर है संडी बर्ड सेंचुरी, संडी पक्षी विहार। फिर है पार्वती आगरा बर्ड सेंचुरी और फिर है समान बर्ड सेंचुरी। ये है यूपी के। तो यूपी के आप विशेष रूप से याद रखिएगा, यूपी के एग्ज़ाम में जो UPPCS होने वाला है, RO होने वाला है, ARO होने वाला है, वहाँ पर ये बिल्कुल आपसे पूछ लेगा कि यूपी के कौन-कौन से आर्द्रभूमि स्थल जो है रिसेंटली शामिल हुए हैं रामसर संधि में। तो देखिए यहाँ पर ये है <clears throat> Sarsai नावर झील, Nawabganj bird sanctuary, Samaspur bird sanctuary, Sandi bird sanctuary, Parvati Agra bird sanctuary, ठीक है, और समान बर्ड सेंचुरी, ठीक। ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, ध्यान रखना, ये उत्तर प्रदेश के हैं। महाराष्ट्र के देखें तो महाराष्ट्र में है नादूर मध्यमेश्वर बर्ड सेंचुरी, ठीक है, नादूर मध्यमेश्वर बर्ड सेंचुरी, ये केवल एक ही है। अगर आप इनको गिन लें तो देखो यूपी में एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः, ठीक है। तो यूपी में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि यूपी में छः नए आर्द्र भूमि स्थल, यूपी के पेपर में इस तरीके से भी आ सकता है कि बताइए यूपी के कितने नए आर्द्र भूमि स्थल रामसर सूची में शामिल किए गए हैं। तो भैया ध्यान रखना, टोटल कितने किए गए हैं यूपी के? छः, ठीक है, यूपी के छः, पंजाब के तीन, महाराष्ट्र का एक, सही है। इन सबको मिला करके टोटल कितने हो गए हैं अब? सैंतीस, ठीक है। ये जो दस नए हैं उनका मैप है, उनकी लोकेशन है, और जो सत्ताईस पुराने हैं उनकी लोकेशन आप यहाँ देख सकते हैं, ठीक। ये हैं सत्ताईस पुराने वाले, ठीक, और ये हैं दस नए वाले, ठीक। दोनों की लोकेशन हमने देख ली। तो ये थे विद्यार्थियों वेटलैंड, ठीक, इंडिया के वेटलैंड और उनसे संबंधित इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो में आपको कुछ नई जानकारी अवश्य मिली होगी। अगर वीडियो में आपको कुछ नई बात सीखने को मिली हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक। और कोरोना बहुत तेज़ी से फैल रहा है तो घर पर ही रहिए, सुरक्षित रहिए। मिलते हैं हम लोग अगली क्लास में। जय हिंद, जय भारत।